हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. तो आज हम डिस्कस करेंगे 5 January 2022 के बहुत इंपॉर्टेंट CurrentAffairs, जिसमें से आप दो बेस्ट इमेजेस यहाँ पे देख रहे हो, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट CurrentAffairs डिस्कस कर रहे हैं, तो इसलिए वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक आपने देखना है। लेकिन उससे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर ले अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक CurrentAffairs के ऊपर क्लिक करके एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन आप बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन इसमें हम आपको क्या प्रोवाइड करेंगे, हम आपको Daily CurrentAffairs प्रोवाइड करेंगे। डेली में तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और क्विज सेक्शन। लेकिन ये तीनों चीज़ें जो हैं वो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर ही असेस कर सकते हो और क्विज जो है वो डेली आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। वीकली सेक्शन होगा, उसमें भी तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और क्विज। और क्विज वीकली बेसिस पे आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट करोगे। मंथली सेक्शन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चार तरह की पीडीएफ्स आपको मिल रही हैं, डिटेल CurrentAffairs की, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट की, बेस्ट हंड्रेड CurrentAffairs वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, और चौथी पीडीएफ होगी पॉकेट पीडीएफ, जिसमें दो लाइन में, तीन लाइन में आपको CurrentAffairs मिल जाएगा, ताकि जल्दी जल्दी में आप इसको रिवाइज कर सको। लेकिन आपकी परफॉर्मेंस को और अच्छा करने के लिए हम आपको 20 अलग-अलग तरह की टॉपिक वाइज पीडीएफ दे रहे हैं, ताकि एक टॉपिक, दो टॉपिक को अगर आप रिवाइज करना चाहते हैं तो आप टॉपिक वाइज पीडीएफ से कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट हैं तो हम आपको तीन सेक्शंस देंगे जो कि सिर्फ बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड होंगे। एक में डिटेल होगी, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा और क्विज होगा। क्विज आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर ही अटेम्प्ट कर सकते हो, लेकिन वो मंथली बेसिस पे अटेम्प्ट कर सकते हो। इसी तरह से आपको एक एग्जाम पीडीएफ मिलेगी जिसमें जितना भी CurrentAffairs जा चुका है 2021 का, उसको रिवाइज करने के लिए आप इसका यूज कर सकते हो। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे मिलेगा और इसमें आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे जो बजट और इकोनॉमिक सर्वे से एग्जामिनर बना सकता है। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का CurrentAffairs प्रोवाइड करेंगे ताकि आपकी स्टेट परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सके। तो इसी तरह से ये सारे CurrentAffairs आपको मिलेंगे, लेकिन इकट्ठे मिलेंगे। ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी हमारी एप्लीकेशन के ऊपर, तो डाउनलोड कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर लें ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक CurrentAffairs के ऊपर क्लिक करके आप एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखनी है कि अगर आप नए स्टूडेंट हैं, अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें, तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप दो साल का बाय करें, क्योंकि 2022 में 2022 का लोगे तो वो बहुत कॉस्टली होगा। अभी बाय कर लोगे तो बहुत ज़्यादा फायदे में रहोगे। और इसमें आपको दोनों सब्सक्रिप्शन में टेन परसेंट Extra Discount मिल रहा है अगर आप इस कोड का यूज़ करेंगे A S H one zero का। और इस ईमेल आईडी और इस नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि कोई भी किसी भी तरह का आपको डाउट है।
तो स्टार्ट करते हैं 5 January 2022 के CurrentAffairs. लेकिन उससे पहले यार सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करना है, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट में, किसको अपॉइंट किया गया है पहली वुमेन चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर ओएनजीसी का, oil and natural gas corporation की पहली वुमेन चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट की गई हैं और ये हैं अलका मित्तल। तो आंसर क्या होगा इसका? डी होगा। तो आप यहाँ पे अलका मित्तल देख सकते हैं, एडिशनल चार्ज दिया गया इनको चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर का। लेकिन इंपॉर्टेंट क्यों है ये क्वेश्चन? क्योंकि पहली बार हुआ है कि किसी औरत को चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर लगाया गया है इस ऑर्गेनाइजेशन का। आ, ये एक काम और भी कर रही हैं ओएनजीसी में, क्योंकि एडिशनल चार्ज है, तो इससे पहले ये एचआर डायरेक्टर जो है वो अपना पद जो है वो संभाल रही हैं, लेकिन साथ ही साथ इनको चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर भी लगाया गया है ओएनजीसी का। और इससे पहले जो चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर थे वो कौन थे? वो थे सुभाष कुमार। तो ये भी आप याद रख सकते हो कि इससे पहले कौन थे? सुभाष कुमार। और वो इकतीस दिसंबर को रिटायर हो गए, तो अब जो कार्यभार है वो कौन संभालेगा? अलका मित्तल जी संभालेंगी। और अलका मित्तल जी को कितने टाइम पीरियड के लिए अपॉइंट किया गया? सिक्स मंथ के लिए जो है वो इनको अपॉइंट किया गया है, और या फिर जब तक अगली अनाउंसमेंट नहीं होती तब तक यहीं रहेंगी। तो एक नाम आपने और याद रखना है जो हमने कुछ ही टाइम पीरियड पहले किया है, सोमा मंडल जी का। ये भी आप याद रखोगे। सोमा मंडल जो कि पहली वुमेन चेयरपर्सन जो है वो steel authority of India limited की बनाई गई थी, तो वो भी आप याद रख सकते हो। इसी तरह अलका मित्तल की तरह ये भी क्वेश्चन आपको बहुत बार एग्जाम में मिलेगा। लेकिन बाकी जो आप नाम देख रहे हो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे सुमन शर्मा का आप नाम देख रहे हो, ये रिसेंटली लगाई गई है managing director solar energy corporation of India की, solar energy corporation of India. इसी तरह से मीरा मोहंती का आप नाम देख रहे हो, ये ज्वाइंट सेक्रेटरी लगाई गई थी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की, मतलब पीएमओ की। और हर्षवंती बिष्ट, इनको लगाया गया था first women president. First women president कौन सी ऑर्गेनाइजेशन का? इंडियन माउंटेनियरिंग ऑर्गेनाइजेशन का, और या आप कह सकते हो इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन का, आईएमएफ का। याद रखना आपने, तीनों की तीनों अपॉइंटमेंट जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो इसी के साथ अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। किसको अपॉइंट किया गया है नया director general national mission for clean Ganga के लिए? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नए डायरेक्टर जनरल बना दिए गए national mission for clean Ganga, और ये कौन है? जी अशोक कुमार। तो आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जी अशोक कुमार जी जो एडिशनल सेक्रेटरी है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर, उनको नया डायरेक्टर जनरल बना दिया गया national mission for clean Ganga के लिए। इससे पहले कौन थे? इससे पहले हमारे पास थे राजीव रंजन जी। तो याद रखोगे पुराना नाम राजीव रंजन मिश्रा, जो कि पहले मिशन डायरेक्टर रह चुके हैं national mission for clean Ganga के लिए। और ये बहुत बड़ा नाम है जी अशोक कुमार, क्योंकि बहुत से अवार्ड जो है वो जीत चुके हैं। इनको रेन मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने पानी को बचाने के लिए बहुत से इनिशिएटिव किए हैं, खास करके जो जल शक्ति अभियान है जिसको हम कैच दी रेन कहते हैं, कि जो बारिश का पानी है उसको बचा के रखना है, उस कैंपेन में इन्होंने बहुत जोरदार भूमिका जो है वो निभाई है।
और इनको जल मित्रा अवार्ड भी दिया जा चुका है आंध्र प्रदेश सरकार की तरफ से। इवन इनको तेलंगाना सरकार की तरफ से भी एक एक्सीलेंस अवार्ड जो है वो दिया जा चुका है, वो भी इनके पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन काम के लिए। तो इनको रेन मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। और साथ में अपने national mission for clean Ganga के बारे में याद रखना है। ये एक सोसाइटी है जो 2011 में रजिस्टर की गई थी, ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंडर आती है। लेकिन इसमें एक खास बात है कि इसका मेन काम है कि रिवर गंगा, मतलब जो हमारी गंगा नदी है उसको हमने क्या करना है, साफ रखना है। तो गंगा को प्योरीफाई करने के लिए इस मिशन की शुरुआत जो है वो की गई थी। और ये जो national mission for clean Ganga है ये फाइनेंशियल और टेक्निकल असिस्टेंस दोनों ही प्रोवाइड करता है गंगा रिवर को साफ करने के लिए। लेकिन बाकी जो दो नाम आप देख रहे हो, इवन तीन नाम आप यहाँ पे देख रहे हो, बहुत इंपॉर्टेंट है। लाइक रितेश चौहान का आप नाम देख रहे हो, ये रिसेंटली सीईओ लगाए गए हैं सरकार की एक योजना के लिए जो है प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, प्राइम मिनिस्टर फसल बीमा योजना। ई आर शेख बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है क्योंकि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का जितने भी बोर्ड थे उनको खत्म करके एक बोर्ड में जो है वो डिवाइड कर दिया, जिसको कहते हैं ऑर्डिनेंस डायरेक्टरेट। तो उसके जो फर्स्ट डायरेक्टर जनरल हैं वो कौन लगाए गए हैं, फर्स्ट डायरेक्टर जनरल लगाए गए हैं ई आर शेख। पदमजा चुंद्रू एक बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है खास करके बैंकिंग के स्टूडेंट्स के लिए। ये एमडी और सीईओ लगाए गए हैं किसके, national security national security depository limited के, एनएसडीएल के। बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट के साथ अगला क्वेश्चन है हमारे पास, विच स्टेट, ऐसी पहली स्टेट कौन सी है जो LPG enabled smoke free Indian state जो है वो बन चुकी है। मतलब उसमें कोई भी लाइक आप कह सकते हो लकड़ी से आग जो है वो नहीं जलाता, उस पर खाना नहीं पकाता, सारे के सारे लोगों के पास जो है वो एलपीजी है और कोई भी बीमारी जो है वो औरतों को नहीं हो सकती जो धुएं से होने वाली होती है। और ये स्टेट हमारे पास कौन सी है, हिमाचल प्रदेश। ये हुआ है दो स्कीम्स की बदौलत जो कि हिमाचल प्रदेश सरकार और सेंट्रल गवर्नमेंट की सरकार की तरफ से चलाई गई थी। तो आप देख सकते हो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम थी प्राइम मिनिस्टर उज्ज्वला योजना, वो स्टार्ट की गई थी। एक थी हिमाचल प्रदेश सरकार की गृहिणी सुविधा योजना। ये दो स्कीम्स का लाभ उठा के सारे के सारे लोगों के पास एलपीजी हो चुका है। अब कोई भी जो है वो ऐसा फ्यूल यूज नहीं करता लाइक जिससे धुआं हो रहा और जिससे जो है वो कई तरह की बीमारियां हो रही हैं और औरतें बीमार हो रही हैं। तो प्राइम मिनिस्टर उज्ज्वला योजना जो है वो अलग अलग तरह की बीमारियों से राहत पाने के लिए, ताकि जो औरतों हैं उनको घर के अंदर जो है वो पोल्यूशन ना मिले, वो एलपीजी सिलेंडर का यूज़ कर सकें। ऐसी गृहिणी सुविधा योजना जो कि प्राइम मिनिस्टर उज्ज्वला योजना के अंदर नहीं कवर हुई औरतें, तो उनको इसके अंदर स्टेट गवर्नमेंट ने जो है वो कवर किया है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इसके अंदर, सबसे इंपॉर्टेंट है ये दोनों स्कीम्स, क्योंकि ये जो हिमाचल प्रदेश सरकार की स्कीम है ये 2018 में स्टार्ट की गई थी गृहिणी सुविधा योजना। इसके through LPG cylinder free of cost जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे, इवन साथ में पूरा का पूरा कनेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा जिनके पास कोई भी गैस कनेक्शन नहीं है। ऐसी प्राइम मिनिस्टर उज्ज्वला योजना थी दोस्तों, जिसको 2016 में यूपी से जो है वो लॉन्च किया गया था, जिसमें एलपीजी सिलेंडर्स को जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट रूरल और डिप्राइव हाउस होल्ड को जिनके पास नहीं था उनको जो है वो प्रोवाइड करना है ताकि क्लीन कुकिंग जो है वो हो सके। और 2016 में इसको ministry of petroleum and natural gas की तरफ से इसको जो है वो लॉन्च किया गया था। अब इसका दूसरा वर्जन भी दोस्तों 2021 में लॉन्च कर दिया गया है, तो जिसको हम क्या कहते हैं, उज्ज्वला योजना 2.0। ये भी कहाँ से लॉन्च की गई है? यूपी से लॉन्च की गई है। तो याद रखना है हम कौन सी स्टेट की बात कर रहे थे, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं जयराम ठाकुर जी और यहाँ के गवर्नर हैं, नए गवर्नर लगाए गए थे रिसेंटली, राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। कौन? आर्लेकर जी। और आपने याद रखना पहले बंदारू दत्तात्रेय जी थे, लेकिन आजकल वो कहाँ के गवर्नर हैं? हरियाणा के गवर्नर हैं। यहाँ पे आपको मिलेंगे बहुत important national park, great Himalayan national park आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये एक तरह की यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, ये भी याद रख सकते हो। इंदर किला नेशनल पार्क मिल जाएगा यहाँ पे, इंदर किला नेशनल पार्क। एक आपको यहाँ पे खीर गंगा नेशनल पार्क भी मिल जाएगा। एक बहुत ही famous Pin valley national park भी आपको यहाँ पे मिलेगा। ग्रेट हिमालयन, इंदर किला, खीर गंगा, पिन वैली, बहुत इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स ये हिमाचल प्रदेश में। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला है हमारे पास वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन, लेकिन उससे पहले यार वीडियो को लाइक जरूर करना है, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अभी के अभी। और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपके साथ पीओ कोर्स के बारे में कुछ जो है वो डिटेल में डिस्कस करूंगा कि आपको क्या प्रोवाइड किया जा रहा है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और किस तरह से आपकी प्रिपरेशन में आपको लाभ दे सकता है और आपको बहुत अच्छा स्कोर करने के लिए जो है वो आगे उत्साहित करेगा। तो ध्यान से सुनना है, 50 से 55 सेकंड लूंगा आपके ताकि आप पूरी की पूरी डिटेल जो है वो जान सको। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम ऑलरेडी IBPS PO exam course जो है वो स्टार्ट कर चुके हैं। 25 डेज का ये प्रोग्राम हमने 13 दिसंबर को इसको लॉन्च किया था, फोर्टीन्थ ऑफ जैन को ये खत्म हो जाएगा, मतलब ऑलमोस्ट एक महीने का वैसे, लेकिन अगर काउंट करोगे तो ये 25 दिन का जो है प्रोग्राम बनेगा। क्यों 25 दिन का? क्योंकि इसमें मंडे टू फ्राइडे ही हम आपको क्विज जो है वो प्रोवाइड करेंगे। इसमें सिर्फ क्विज होंगे जो कि आपको हर दिन प्रोवाइड किए जाएंगे, मंडे टू फ्राइडे। सत्तर क्वेश्चन, सेवेंटी क्वेश्चन रोज प्रोवाइड किए जाएंगे, जिसमें 20 क्वेश्चन मैथ के होंगे, मतलब क्वांट के होंगे, 20 क्वेश्चन जो है वो रीजनिंग के होंगे, 30 क्वेश्चन जो है वो बैंकिंग एंड जनरल अवेयरनेस के होंगे। तो आप देख सकते हो इस तरह का ये क्विज होगा। आप इसको रोज अटेम्प्ट कर सकते हो, जरूरी नहीं कि आज का क्विज आज ही अटेम्प्ट करना है, कोई लिमिट नहीं है, आप कभी भी उसको अटेम्प्ट कर सकते हो। लेकिन इसको अटेम्प्ट करने के लिए आपको हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। करियर्स क्लाउड एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक जो है वो दिया हुआ है। तो कोई लिमिट नहीं है, कभी भी करें और अपना IBPS PO exam crack करें, प्रैक्टिस करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम। तो स्टार्ट करते हैं वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन का क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट में, which company became the first company, पूरे वर्ल्ड में ये ऐसी पहली कंपनी है जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन, मतलब जिसकी स्टॉक मार्केट वैल्यू जो है वो तीन ट्रिलियन डॉलर हो चुकी है। बहुत बड़ी बात है। और इनके स्टॉक प्राइसेस जो है वो बढ़ गए थे 1 जनवरी 2022 को, जिसके बाद इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है वो तीन ट्रिलियन डॉलर हो चुकी थी। और ये एकमात्र कंपनी कौन सी है? एप्पल है। तो ए आंसर होगा। तो एप्पल के जो स्टॉक मार्केट वैल्यू वो तीन ट्रिलियन डॉलर होगी और ये 1 जनवरी 2022 को जब उनके शेयर जो हैं वो उनके प्राइजेज जो हैं वो बढ़ गए और इसके अंदर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो है वो की गई। याद रखना है एप्पल एक ऐसी कंपनी है, एप्पल ने एक ट्रिलियन यूएसडी का जो माइलस्टोन था वो 2018 में जो है वो पूरा किया, 2020 में इन्होंने टच किया 2 ट्रिलियन का, और अब स्टार्टिंग में ही जनवरी 2022 में ही इन्होंने टच कर लिया 3 ट्रिलियन डॉलर का। अब जब 3 ट्रिलियन डॉलर का इसका मतलब माइलस्टोन इन्होंने अचीव कर लिया है तो अब इन्वेस्टमेंट जो है वो बढ़ेंगी। एप्पल आईफोन्स में, मैकबुक में, या जो भी एप्पल सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है उसमें इन्वेस्टमेंट जो है वो डेफिनेटली इंक्रीज होंगी ही होंगी। लेकिन और भी कंपनीज हैं, जैसे कि आप देख सकते हो अल्फाबेट है हमारे पास गूगल की, अमेजॉन है, अमेजॉन, टेस्ला, ये ऐसी कंपनीज हैं दोस्तों जिनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन जो अभी एक ट्रिलियन डॉलर है। याद रख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट कंपनीज है, लेकिन इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन एक ट्रिलियन है। दो ट्रिलियन या दो ट्रिलियन से ज़्यादा कंपनीज जो हैं वो एक तो आपको बता ही चुका हूँ एप्पल है, एक दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट भी है। माइक्रोसॉफ्ट की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 2.5 ट्रिलियन डॉलर है, ये भी आप याद रख सकते हो। और टेस्ला जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट कंपनी है। टेस्ला जो है वो वर्ल्ड का मोस्ट वैल्यूएबल ऑटोमेकर के तौर पे जो है वो जाना गया है। और एप्पल जो है वो बहुत ही जल्दी लाइक व्हीकल भी एक लॉन्च करने वाला है जो कि अपने आप में खास होगा। और एप्पल के जो सीईओ हैं वो टिम कुक हैं दोस्तों, टिम कुक। और यहाँ का हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे है? कैलिफोर्निया, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अपर लिमिट बतानी है आपने ऑफलाइन पेमेंट की पर ट्रांजैक्शन के बेसिस पे, जो कि आरबीआई ने रिसेंटली एक ऑफलाइन डिजिटल पेमेंट्स के रिगार्डिंग जो है वो कुछ गाइडलाइंस जो है वो जारी की हैं। तो आरबीआई ने रिसेंटली बताया था कि हम कुछ ऐसा पेमेंट सिस्टम लॉन्च करेंगे जिसमें आप ऑफलाइन भी पेमेंट कर सकते हो, लेकिन एक कंडीशन है कि जो भी आप ऑफलाइन पेमेंट करोगे वो दोनों बंदे सामने आमने होने चाहिए, तो इसलिए जो है ये पेमेंट सक्सेसफुल होगी। और एक ट्रांजेक्शन में आप जो है वो दो सौ रुपये जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो क्या कर सकते हो, शेयर कर सकते हो ऑफलाइन मोड में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आरबीआई ने कुछ फ्रेमवर्क बताया है ताकि कुछ छोटी वैल्यूज की डिजिटल पेमेंट्स हो सकें, लेकिन ऑफलाइन मोड में, बहुत ही खास बात है। तो दो सौ रुपये पर ट्रांजैक्शन और मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो हज़ार रुपये जो है वो एक टाइम में आप जो है वो क्या कर सकते हो, शेयर कर सकते हो ऑफलाइन मोड में। और लेकिन इसमें खास बात है, मैंने बताया था फेस टू फेस मोड होना चाहिए, मतलब आमने सामने जो है वो आप होने चाहिए, तभी जो है वो आप इस पेमेंट को सक्सेसफुल कर पाएंगे। और ऑफलाइन डिजिटल पेमेंट का मतलब यही है कि आपको इंटरनेट कनेक्शन या टेलीकॉम प्रोवाइडर की ज़रूरत जो है वो नहीं है, तभी आप इसको जो है वो कर पाओगे। लेकिन ये आरबीआई ने अपनी पावर को यूज़ किया अंडर सेक्शन 10, जो कि सेक्शन 18 के साथ पढ़ा जाएगा, किसके, पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम 2007। आपने ये याद रखना है, कई बार एग्जाम में पूछ लेता है कि कौन से एक्ट के अंदर आता है, payment and settlement system act 2007 के अंदर आता है। तो एक बहुत ही अच्छा सिस्टम, लेकिन जब आप पेमेंट को करोगे तो उसी टाइम पीरियड पे आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगा, वो थोड़ा सा बाद में आएगा, क्योंकि एसएमएस या ईमेल के थ्रू भेजा जाएगा, तो उसके लिए टेलीकॉम प्रोवाइडर की ज़रूरत होगी या फिर आपको इंटरनेट की ज़रूरत होगी, तो इसलिए वो बाद में आपको मैसेज या ईमेल आएगा और फिर ही आप उसको वेरीफाई कर सकते हो। लेकिन इसके लिए आपको कोई Like additional factor of authentication, कोई वन टाइम पासवर्ड ऐसा कुछ भी जो है वो नहीं आएगा, आप एकदम से पेमेंट जो है वो कर सकते हो। तो ऑफलाइन ट्रांजैक्शन और या आप कह सकते हो रूरल एरिया में या सेमी अर्बन एरिया में और ज़्यादा डिजिटलाइजेशन हो सके उसके लिए इस तरह का सिस्टम जो है वो आरबीआई ने स्टार्ट किया है। लेकिन एक खास बात है कि दोनों तरफ से डिवाइसेस होनी चाहिए जो ऑफलाइन पेमेंट को सपोर्ट करती हों। तो इस तरह की डिवाइसेस जो है वो आरबीआई अभी डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, तो धीरे धीरे करके ये सब जगह पे जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो याद रखना है मिनिमम टू मिनिमम जो है वो आप जो है मैक्सिमम टू मैक्सिमम सॉरी दो हज़ार रुपये जो है वो कर सकते हो और एक ट्रांजेक्शन में मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो सौ रुपये आप ट्रांसफर कर सकते हो। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। ऐसी कौन सी पहली महिला है, फर्स्ट वुमेन ऑफ कलर, मतलब वो वाइट नहीं है, नॉन वाइट है, to make a solo unsupported trek to the earth south pole. तो साउथ पोल की तरफ उन्होंने ट्रैकिंग की है। ऐसी पहला पहली महिला है जो नॉन वाइट है, मतलब वाइट नहीं है वो। और ये है हमारे पास हरप्रीत चांदी जी। तो आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। हरप्रीत चंडी जी भी कह सकते हैं। और यहाँ पे आप उनका चेहरा देख सकते हो हरप्रीत चंडी जी का। तो ये बत्तीस साल की हैं, फिजियोथेरेपिस्ट हैं और इनको पोलर प्रीत के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि हरप्रीत मतलब पोलर प्रीत। और ये 700 माइल सोलो एक्सपीडिशन इन्होंने की है, कहाँ पे? साउथ पोल के अंदर। मतलब अगर मैं कहूँ ये वर्ल्ड है तो यहाँ पे आप पहुंचे और यहाँ पे है हमारा साउथ पोल। 40 दिन के अंदर इन्होंने इस यात्रा, इस ट्रैकिंग को जो है वो पूरा किया है। और जो हमारे पास हरप्रीत हैं ये ब्रिटिश सिख आर्मी ऑफिसर हैं, ये भी आपने याद रखना है। British Sikh army officer, even captain rank की ये आ, महिला जो है वो ऑफिसर हैं और पहली नॉन वाइट हैं जो साउथ पोल की तरफ जो है वो उन्होंने ट्रैकिंग की है। और आपने याद रखना है अंटार्कटिका जो है वो सदर्न मोस्ट कॉन्टिनेंट है पूरे अर्थ के अंदर और मैग्नेटिक साउथ पोल जो है वहीं पे लोकेटेड है और सारा साल जो है वो वहाँ पे बर्फ जो है वो जमी रहती है। और हमारे वहाँ पे तीन रिसर्च सेंटर भी हैं दोस्तों, याद रख सकते हो। हमारा वहाँ पे रिसर्च सेंटर है दक्षिण गंगोत्री, दक्षिण गंगोत्री आ, शायद मैंने बहुत बार जो है इसके बारे में जिक्र किया। ये पहला हमारा रिसर्च सेंटर था वहाँ पे जो 1983 में बनाया गया था। फिर हमने मैत्री बनाया कुछ ही टाइम पीरियड के बाद, लाइक 1988 में। फिर बहुत टाइम के बाद हमने एक और बनाया भारती, क्योंकि दक्षिण गंगोत्री तो अब काम नहीं कर रहा और वर्किंग में नहीं है। भारती जो है वो 2012 में हमने बनाया। तो ये तीन रिसर्च सेंटर कहाँ पे हमारे अंटार्कटिका में। और अंटार्कटिका का जो सदर्न मोस्ट आप कह सकते हो एक्टिव वॉल्केनो है, या पूरे अर्थ का आप कह सकते हो जो सदर्न मोस्ट एक्टिव वॉल्केनो है वो कौन सा है? माउंट एरेबस। माउंट एरेबस ये जो है वो सदर्न मोस्ट एक्टिव वॉल्केनो है पूरे अर्थ का, जो कि कहाँ पे सिचुएटेड है? अंटार्कटिका में सिचुएटेड है। तो आपने याद रखना है जितनी भी चीजें मैंने बताई हैं, खास करके किसके बारे में? हरप्रीत चंडी जी के बारे में, हरप्रीत चांदी जी के बारे में। तो अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। आ, लेकिन इसके क्वेश्चन के अंदर आपने कुछ ऑप्शंस को याद रखना है। यहाँ पे आप देख सकते हो संगीता सिंधी बहल का नाम, तो कुछ जस्ट रिकॉल करवा देता हूँ आपको। संगीता सिंधी बहल जो है वो एक ऐसी औरत हैं जो सबसे ओल्डेस्ट हैं और माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाली हैं। मतलब कहने का मतलब सबसे ओल्डेस्ट वुमेन जो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ी हैं वो कौन है? संगीता सिंधी बहल।
ऐसी रविंदर कुमार हैं, ये ऐसे पहले इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर हैं जो माउंट एवरेस्ट पे चढ़े, मतलब आईएएस ऑफिसर पहले जो माउंट एवरेस्ट पे चढ़े। लवराज सिंह, ये ऐसे पहले पर्सन हैं जो सात बार माउंट एवरेस्ट के ऊपर चढ़े हैं। मतलब बाकी जो बंदे आप देख रहे हो जो माउंट एवरेस्ट पे से रिलेटेड हैं, oldest women, first IAS officer and पहला पर्सन जो सात बार जो है वो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ा वो लवराज सिंह है। तो ये सारे के सारे नाम भी आप अपनी नॉलेज को इन्हेंस कर सकते हो, उसको याद रख सकते हो। ऐसी पहली कंपनी जो है वो क्रिप्टो वायर बन चुकी है जिसने क्रिप्टो करेंसी का एक इंडेक्स लॉन्च किया है क्रिप्टो करेंसीज को मिला के। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज होने वाली है क्योंकि आपने निफ्टी सुना है जिसमें कितनी कंपनीज के इंडेक्स आते हैं, जिसमें पचास कंपनीज के इंडेक्स आते हैं। आपने सेंसेक्स देखा है, सेंसेक्स के अंदर कितनी कंपनीज के इंडेक्स आते हैं, तीस। अब ऐसे ही क्रिप्टो वायर ने एक इंडेक्स लॉन्च किया जो कि क्रिप्टो करेंसीज का एक इंडेक्स है और इसका नाम है आई सी फिफ्टीन। तो आंसर क्या होगा, बी। इसमें कितनी कंपनीज आती है, मतलब कितनी क्रिप्टो करेंसीज का ये इंडेक्स होगा, पंद्रह कंपनीज का ये इंडेक्स होगा। कौन सी कंपनी ने लॉन्च किया क्रिप्टो वायर, आपको एग्जामिनर पूछ सकता है कि क्रिप्टो करेंसीज के पहले इंडेक्स का नाम और उसकी कंपनी जो है वो कौन सी है। तो आपने याद रखना है, इसमें बहुत ही famous famous crypto currencies bitcoin है, एथीरियम है, रिपल है, कार्डेनो है, बाइनेंस है, इसमें डॉज कॉइन है, शिबा इनु है, ये सारी क्रिप्टो करेंसीज का एक इंडेक्स जो है वो तैयार किया गया है। और ये इंडेक्स अस्सी परसेंट मतलब अस्सी परसेंट मार्केट मूवमेंट को कवर करता है, जिससे हम पूरी मार्केट को अंदाजा लगा सकते हैं कि ऊपर जा रही है या फिर नीचे की तरफ आ रही है। तो इसका मतलब पंद्रह जो क्रिप्टो करेंसीज हैं उनकी परफॉर्मेंस को देख के हम पूरी मार्केट का जायजा ले सकते हैं कि किस तरह से जो मार्केट है क्रिप्टो करेंसी की मूव करेगी। और क्रिप्टो करेंसी के बारे में जो है वो आपने याद रखना है कि एक तरह की डिजिटल मनी है जो कि डिसेंट्रलाइज्ड है, मतलब इसको कोई कंट्रोल नहीं कर रहा, ये सिर्फ लोगों के खरीदने या बेचने के अकॉर्डिंग इसका प्राइस बढ़ता या कम होता है, तो इसलिए इसको याद रखना है। और ये कंपनी जो क्रिप्टो वायर है दोस्तों, ये मुंबई महाराष्ट्र बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी है, और इसके एमडी और सीईओ कौन है, जिगिश सोनागर। जिगिश सोनागर, ये भी आप याद जो है वो रख सकते हैं। और यहाँ पे आप ये इंडेक्स देख सकते हैं, ये इस तरह की पंद्रह जो है वो क्रिप्टो करेंसीज को मिला के जो है वो बना हुआ है। अगला आते हैं, ऐसी कौन सी स्टेट में एक कंपनी है एज्योर पावर ग्लोबल, वो largest solar power project India में लगा रही है, जो कि वहीं ओन कर रहे हैं, वहीं उसको ऑपरेट करेंगे और सिंगल लोकेशन मतलब एक ही लोकेशन पे उसको लगाया जा रहा है और एक ही डेवलपर है। तो देखो कितनी चीजें हैं इस क्वेश्चन के अंदर कि एक ही कंपनी एक ही सिंगल लोकेशन में उसको चलाने और ओन करने वाली कंपनी बन गई है जो कि इंडिया का लार्जेस्ट सोलर पावर प्रोजेक्ट लगाएगी और उसका नाम है एज्योर पावर ग्लोबल। और ये कहाँ पे लगा रहे हैं दोस्तों, बीकानेर के अंदर। और बीकानेर कहाँ पे है, राजस्थान के अंदर। तो आंसर क्या होगा इसका, ए होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Azure power fully commissions its 600 megawatts SECI project, मतलब solar energy corporation of India का ये प्रोजेक्ट है और largest owned and operated single site solar project बन चुका है इंडिया में। मतलब एक ही साइट के ऊपर एक ही कंपनी के द्वारा चलाने और ओनरशिप वाला ये एक इंडिया का सबसे बड़ा प्लांट है।
तो इसमें टोटल 600 मेगावाट जो है वो इंटर स्टेट ट्रांसमिशन सिस्टम जो है वो सोलर प्रोजेक्ट का इस्टेब्लिश किया गया है। याद रखना आपने, टोटल 600 मेगावाट्स का है ये। और ये जितनी भी सोलर पावर जनरेट होगी उसको सप्लाई करेंगे solar energy corporation of India को, सिर्फ ऑलमोस्ट ढाई रुपए में पर किलोवाट आवर के हिसाब से। 25 साल का ये एग्रीमेंट जो है वो एसईसीआई के साथ इन्होंने साइन किया है। आ, पहले 500 मेगावाट ऑलरेडी ये साइन कर चुके थे, 100 मेगावाट अभी रिसेंटली स्टार्ट किया, तो टोटल कितना हो गया 600 मेगावाट। तो याद रखना है ये largest solar power project India का, जो कि एक ही कंपनी ओन कर रही है, वही कंपनी इसको ऑपरेट करेगी और एक ही लोकेशन के अंदर उसको बनाया गया और उसको डेवलप किया गया है। तो ये याद रखना आपने। और इसमें ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट है solar energy corporation of India, मैं पहले भी बात कर चुका हूँ। इनकी मैनेजिंग डायरेक्टर जो हैं वो कौन है, वो हैं सुमन शर्मा, सुमन शर्मा। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली। और आप राजस्थान के बारे में याद रख सकते हैं, चीफ मिनिस्टर जो है वो अशोक गहलोत हैं और यहाँ के गवर्नर जो हैं वो कलराज मिश्रा हैं, कलराज मिश्रा। और यहाँ पे आपको मिलेगा बहुत ही important national park Sariska, Sariska wildlife sanctuary बहुत इंपॉर्टेंट है। यहीं पे आपको मिलेगा रणथंभौर, रणथंभौर नेशनल पार्क। यहीं पे आपको मिलेगा केवलादेव घना, केवलादेव घना नेशनल पार्क। और रिसेंटली एक टाइगर रिजर्व यहाँ पे डिक्लेयर किया गया था, रामगढ़ टाइगर रिजर्व, वो भी कहाँ पे है, राजस्थान के अंदर। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, कौन सी कंपनी ने यूनिफाइड प्रेजेंटमेंट मैनेजमेंट सिस्टम जो है वो स्टार्ट किया है? आ, बहुत ही सिंपल सा सिस्टम है ये, और ये स्टार्ट किया है एनपीसीआई भारत बिल पे लिमिटेड ने। तो आंसर क्या होगा, सी होगा। एनपीसीआई भारत बिल पे लिमिटेड, मतलब इसको आप एनबीबीएल भी कह सकते हो। ये एक तरह से इंटरनेशनल आर्म है या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है किसकी, एनपीसीआई की, national payment corporation of India की, जो कि इंटरनेशनल लेवल पे जो है वो इसको चलाती है। लेकिन आपने याद रखना है कि ये यूनिफाइड प्रेजेंटमेंट मैनेजमेंट सिस्टम है क्या, कि जब आप कोई पेमेंट करना चाहते हो, कोई बिल है आपका, वो अपने आप ही जो है वो आ, क्या हो जाए, अपने आप ही पे हो जाए, तो आपकी बार बार जो है वो उतनी ही पेमेंट आती है या कितनी भी पेमेंट आती है तो अपने आप ही पे हो जाए। आपको मतलब भूलने का जो आपका जो रहता है दिमाग के अंदर कि कहीं निकलना जाए, लेट पेमेंट चार्जेस हैं, वो खत्म हो जाएगा। तो यही है यूनिफाइड प्रेजेंटमेंट सिस्टम। और इसके अंदर क्या होगा कि आप स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन लगा दोगे कि जब भी ये बिल आएगा तो उसके हिसाब से पेमेंट जो है वो आपकी अपने आप ही हो जाएगी। तो ये डिजिटल पेमेंट सिस्टम के थ्रू जो है बिल पेमेंट आप कर सकते हो। इससे क्या होगा कि जो डबल पेमेंट्स हो जाती हैं, कई बार आप भी कर देते हैं या फिर पहली बार एरर आ जाता है, दूसरी बार कर देते हो, फिर दोनों बार जो है वो सेटल हो जाता है, तो वो खत्म हो जाएगा। और साथ ही पेमेंट कंफर्मेशन या कोई एरर आ जाता है वो भी जो है वो इसमें नहीं होगा, क्योंकि ये ऑटोमेटिकली जो है वो अपने आप ही उठाएगा। बिल ऑटोमेटिकली फेच हो जाएंगे बिलर्स की तरफ से और कस्टमर्स के अपने पास आ जाएंगे और उसके अकॉर्डिंग वो एक्शन ले सकते हैं। ऑटो डेबिट की ऑप्शन है कि अपने आप ही बिल जो है वो पेमेंट हो सकता है और आप उसको मैनेज भी कर सकते हो। तो बहुत ही अच्छा सिस्टम जो है वो एनपीसीआई मतलब एनबीबीएल की तरफ से लॉन्च किया गया है।
तो UPMS unified presentment management system जो है वो एक सेंट्रलाइज्ड इंफ्रास्ट्रक्चर और एप्लीकेशन सपोर्ट सिस्टम है, जो कि भारत बिल पे की तरफ से जो है वो आप कह सकते हो कि स्टार्ट किया गया और भारत बिल पेमेंट ही इसको क्या करेगा, कंट्रोल करेगा। इवन एक्सिस बैंक आप कह सकते हो, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक और फोन पे ऑलरेडी इसको यूज करने के लिए अप्लाई कर चुके हैं और इनको परमिशन भी मिल चुकी है बिलर से कस्टमर तक इस सिस्टम को यूज करने की। तो बहुत ही अच्छा सिस्टम है, लेकिन आपने याद रखना है एनपीसीआई भारत बिल पे लिमिटेड के बारे में कि इसके जो सीईओ हैं वो नुपुर चतुर्वेदी हैं। नुपुर चतुर्वेदी, आ, इसको इस्टेब्लिश किया गया 2020-21 में, बेसिकली 21 में इसने आ, जो है वो अपना काम करना स्टार्ट किया और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, मुंबई। एनपीसीआई के साथ कंफ्यूज नहीं करेंगे, एनपीसीआई 2008 में बनाया गया। इसके जो सीईओ हैं वो कौन है, दिलीप असबे हैं। कौन है, दिलीप असबे। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। तीन बार गोल्ड मेडलिस्ट जीतने वाले और वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है इनके नाम पे, और इनका नाम है विक्टर डेनिलोविच सानियाव। इनका देहांत हो गया दोस्तों। ये कौन सी गेम से संबंधित थे? तो याद रखना ये ट्रिपल जंप जो है उससे संबंधित थे। ओलंपिक्स में ट्रिपल जंप में इन्होंने तीन बार गोल्ड मेडल जीता है और एक बार जो है वो सिल्वर मेडल जीता है। बहुत बड़ी बात है। विक्टर सानियाव पास्ट अवे। कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? देखो अगर आपको कंट्री पूछा जाए तो आप कह सकते हो कि ये जॉर्जिया से बिलोंग करते हैं, लेकिन इसमें खास बात क्या है कि ये यूएसएसआर को रिप्रेजेंट करते थे, क्योंकि Union of Soviet Socialist Republic की तरफ से ट्रिपल जंप गेम में पार्टिसिपेट करते थे ओलंपिक्स में। बाद में ऑस्ट्रेलिया के कोच भी रहे हैं, इसके कारण इन ये ऑस्ट्रेलिया में ही रहना स्टार्ट कर चुके थे उसके बाद, और इनका देहांत भी कहाँ पे हुआ है, ऑस्ट्रेलिया में ही हुआ है। और इन्होंने चार ओलंपिक मेडल जीते हैं, जिसमें से तीन गोल्ड हैं, एक सिल्वर है, मैं पहले ही बता चुका हूँ। इन्होंने पहला 1968 में मैक्सिको में गेम हुई थी तब गोल्ड जीता, फिर 1972 में म्यूनिच में हुई गोल्ड मेडल जीता, फिर 1976 में मॉन्ट्रियल कनाडा में गोल्ड मेडल जीता, फिर 1980 में जो है वो मॉस्को में ये सिल्वर मेडल जो है वो जीते थे। तो तीन गोल्ड और एक सिल्वर। नाम है विक्टर सान्या, ट्रिपल जंप गेम है, ऑस्ट्रेलिया टीम के कोच भी रह चुके हैं और साथ ही साथ यूएसएसआर को ओलंपिक गेम्स में रिप्रेजेंट कर चुके हैं। नाम याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, विक्टर सान्याव। अगला आते हैं क्वेश्चन, पिक्चर से आपने इसको याद रखना है। और क्वेश्चन है यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर जो धर्मेंद्र प्रधान है, उन्होंने एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम है नीट 3.0। सबसे पहले आपको नीट का मतलब पता होना चाहिए, national educational national educational alliance for technology 3.0, जिसके तहत जो है वो बच्चों को नई टेक्नोलॉजी के थ्रू एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड की जाती है, नए कोर्सेज जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं नई टेक्नोलॉजी के थ्रू, मतलब एजुकेशन टेक्नोलॉजी सोल्यूशन जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके थ्रू 12 लाख सोशली या इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज स्टूडेंट्स को जो है वो free education technological course coupons दिए गए, जिससे वो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो कुछ कोर्सेज को जो है वो देख सकते हैं, जिसकी कॉस्ट ऑलमोस्ट 253 करोड़ रुपीज है, जो कि सरकार की तरफ से पे की जाएगी। और ये सारे के सारे कोर्सेज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड हैं, जिसमें एजुकेशन सेक्टर में आप कह सकते हो लर्नर्स की कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग बनाया गया है, और जिससे आपकी इंप्रूवमेंट का पता लगेगा, स्किल डेवलपमेंट होगी और आपको एम्प्लॉयबिलिटी जो है वो प्रोवाइड होगी, मतलब आपको फ्यूचर रेडी जो है वो बनाया जाएगा। और नीट जो है वो ऑलरेडी 58 ग्लोबल और Indian startup education technology companies के साथ मिलके जो है वो 100 तरह के अलग अलग कोर्सेज प्रोवाइड कर रहा है और अलग अलग तरह का मटेरियल जो है वो प्रोवाइड कर रहा है, ताकि बच्चों को अलग अलग तरह की चीज़ें एजुकेशन टेक्नोलॉजी माध्यम से जो है वो मिल सके। और साथ ही साथ जो है वो All India Council for Technical Education की टेक्निकल जो बुक्स हैं वो रीजनल लैंग्वेजेस में प्रोवाइड की गई हैं, मतलब जो उनकी अपनी लैंग्वेज है बोलने वाली उस लैंग्वेज में प्रोवाइड की गई हैं, ताकि बच्चों को टेक्निकल चीज़ें जो हैं वो समझने में कोई भी तरह की प्रॉब्लम ना हो। और यह है यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है मध्य प्रदेश, राज्यसभा के मेंबर हैं। अगला आते हैं कॉमन सर्विस सेंटर, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स का एक हिस्सा है। तो उन उनको एक जिम्मेवारी दी गई है कि आपने जो है वो एक सर्वे करना है, किसका, विलेजेस का, जो कि कल्चरल सर्वे होगा। बहुत बड़ी बात है कि पहली बार हो रहा है कि एक कल्चरल सर्वे किया जा रहा है। वो common service centre ministry of electronics के ये करेंगे सर्वे, लेकिन इसमें खास बात क्या होगी, इसमें गांव-गांव जाके ये पता किया जाएगा कि आपका कस्टम ट्रेडिशन क्या है, कौन से त्योहारों को आप मनाते हैं, आपकी फेमस पर्सनैलिटीज़ कौन सी हैं, कौन-कौन से फेस्टिवल्स आप मनाते हो, कौन से कल्चर को आप फॉलो करते हो या उसके अंदर क्या-क्या करते हो। तो ये सारा डाटा जो है वो अपलोड किया जाएगा एक एप्लीकेशन के ऊपर। और ये एप्लीकेशन जो है वो किसकी तरफ से डेवलप की जाएगी, ये कॉमन सर्विस सेंटर की तरफ से डेवलप की जाएगी। तो एक बहुत ही अनोखा जो है वो सर्वे किया जा रहा है और इस सर्वे का नाम है मेरा गांव मेरी धरोहर। तो इस सर्वे के तहत जो है वो एक मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू डाटा अपलोड किया जाएगा। और ये कौन करेगा, ये विलेज लेवल एंटरप्रेन्योर्स करेंगे। और विलेज लेवल एंटरप्रेन्योर्स को ट्रेनिंग देने का काम जो है वो कौन करेगा, कॉमन सर्विस सेंटर करेगा। तो ये 4 लाख विलेज लेवल एंटरप्रेन्योर, छह लाख अठतीस हजार विलेज गांव मतलब गांव के अंदर जाएंगे और वहां से ये डाटा इकट्ठा करके एप्लीकेशन के ऊपर अपलोड करेंगे। और ये सर्वे जो है वो ऑलमोस्ट 6 महीने के अंदर मतलब मिड 2022 के अंदर खत्म हो जाएगा, जिससे हम अलग-अलग गाँव के कल्चर, उनके रहने सहने का ढंग, सारी चीज़ें जो है वो पता कर सकते हैं। तो याद रखना एक अनोखा सर्वे जिसका नाम है मेरा गांव मेरी धरोहर। अगला आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर, लेकिन उससे पहले यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना है, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, एक ही क्वेश्चन है बेसिकली इसमें, आप पिक्चर से करोगे उसको कवर, कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है ताकि पीएम एक्सीलेंस अवार्ड जो है वो वहां पे दिए जा सके और पीएम एक्सीलेंस अवार्ड्स के लिए नॉमिनेशन वहां पे भरी जा सके। तो इस वेब पोर्टल का नाम है P M awards dot G O V dot in और इसके तहत जो है वो राशि दी जाती थी पहले 10 लाख रुपए, लेकिन अब कितनी राशि दी जाया करेगी, 20 लाख, जो कि किसी आप कह सकते हो ऑर्गेनाइजेशन को, किसी डिस्ट्रिक्ट को मिलती है ताकि इसको पब्लिक वेलफेयर के लिए जो है वो यूज़ किया जा सके, लोगों की भलाई के लिए यूज़ किया जा सके।
और इसमें जो भी अवार्ड्स मिलेंगे वो जनरली किसी डिस्ट्रिक्ट या ऑर्गेनाइजेशन को मिलेंगे जिन्होंने लोगों के लिए काम किया हो 1 अप्रैल 2019 से लेके दिसंबर 31 2021 तक। तो ये मतलब टाइम पीरियड जो है वो इसमें लिया जाएगा। और ये सारे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स के लिए मैंडेटरी है कि वो इसमें अप्लाई करें, क्योंकि उनके एरिया का फिर सर्वे किया जाएगा, देखा जाएगा कि उन्होंने क्या क्या काम किया है। टोटल अठारह अवार्ड जो है वो इसमें दिए जाएंगे। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है? इसमें इंपॉर्टेंट है PM excellence award. PM excellence award acknowledge करता है, रिकॉग्नाइज करता है या रिवॉर्ड करता है उन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऑर्गेनाइजेशंस को, डिस्ट्रिक्ट्स को, जो कि सेंटर या स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से जो है वो काम दिया गया और उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से उस काम को निभाया हो। अब आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट, जिसमें पहला है ओएनजीसी की अलका मित्तल पहली ऐसी वुमेन बन गई हैं जो उनकी चेयरपर्सन और मैनेजिंग डायरेक्टर बनी है। ऑलरेडी पहला क्वेश्चन यही था आज का। तीन बार ओलंपिक मेडल जीत चुके ट्रिपल जंप के अंदर विक्टर सान्याव, उनका देहांत हो गया है। यूएसएसआर को रिप्रेजेंट करते थे ओलंपिक्स के अंदर। इंडिया ने सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट जो है वो किया है दिसंबर 2021 में सैंतीस पॉइंट उनतीस, मतलब thirty seven point twenty nine billion dollar का जो है वो इतना जो है वो इन्होंने एक्सपोर्ट किया है, बहुत बड़ी बात है। और ये सबसे ज़्यादा है अभी तक का एक्सपोर्ट जो इंडिया ने किया है, ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की तरफ से बताया गया है। और कौन है? पीयूष गोयल जी हैं, वो यूनियन मिनिस्टर हैं इसके, और कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है इनकी? महाराष्ट्र। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने वेब पोर्टल लॉन्च किया है ताकि पीएम अवार्ड्स फॉर एक्सीलेंस दिए जा सके, हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। वाइस एडमिरल एस एस शर्मा, उनका देहांत हो गया है और इनका पूरा नाम है श्री हरिलाल शर्मा। आ, ये senior most living war veteran थे और इनका देहांत जो है वो उड़ीसा में हो गया, मतलब कौन सी स्टेट से बिलोंग करते थे? उड़ीसा से बिलोंग करते थे। ये 1965 में भी इंडो पाक वॉर में इन्होंने अपना योगदान दिया और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी इन्होंने अपना योगदान दिया। इनकी एक ऑटोबायोग्राफी है, नाम याद रखेंगे, my years at sea, my years at sea. तो ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? एस एच शर्मा या श्री हरिलाल शर्मा जी का। वर्ल्ड ब्रेल डे 4 जनवरी को जो है वो मनाया गया, आपको पता होगा। डॉटेड लैंग्वेज हम कहते हैं इसको, तो डॉट्स के थ्रू जो है वो आप पढ़ सकते हो, आप जो है वो समझ सकते हो चीज़ों को। तो ये 4 जनवरी को मनाया जाता है ताकि लोगों में ब्रेल लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस के बारे में बताया जा सके कि जो लाइक देख नहीं सकते और जो सुन नहीं सकते वो भी कम्युनिकेशन कर सकते हैं इस तरह की लैंग्वेज, और उनका भी ह्यूमन राइट है कि यार वो भी जो है वो क्या कर सकते हैं, जो देख नहीं सकते वो भी जो है उनका राइट है, ह्यूमन राइट है कि वो भी जो है वो पूरी तरह से समाज के अंदर जानकारी हासिल कर सकें। तो वो ब्रेल लैंग्वेज ही है जिसके थ्रू वो पूरी जानकारी हासिल करते हैं। ये ब्रेल लैंग्वेज के जन्मदाता कौन है? लुइस ब्रेल, याद रखोगे लुइस ब्रेल जो कि फ्रेंच एजुकेटर हैं, फ्रांस से बिलोंग करते हैं। तो उनकी ये जन्मतिथि भी है 4 जनवरी, इसीलिए इसको जो है वो मनाया जाता है वर्ल्ड ब्रेल डे 4 जनवरी को। आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो जरूर याद रखेंगे। अगला है 4 जनवरी 2022 का क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था कि national payment corporation of India की तरफ से भीम एप्लीकेशन को बनाया गया था, किसके साथ मिलके जो है वो इसको बनाया गया था। सबसे पहले भीम का मतलब भारत इंटरफेस फॉर मनी, ये याद रखोगे। ये एक ऐसी मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप की गई थी एनपीसीआई की तरफ से जिससे आप यूपीआई के माध्यम से, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के माध्यम से पेमेंट कर सकते थे। इसको लॉन्च किया गया था 30 दिसंबर 2016 को।
और ये ई पेमेंट सिस्टम था जिसके थ्रू आप कहीं भी डिजिटल पेमेंट या कैशलेस ट्रांजेक्शन जो है वो कर सकते हो। और इसको जस्ट पे की तरफ से जो है वो लॉन्च किया गया था, मतलब एनपीसीआई और जस्ट पे ने मिलकर जो है वो इसको बनाया था। अब आते हैं question of the day. Question of the day क्या कहता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का शेयर कितना है आरआरबी में। आपको पता है तीन तरह के शेयर होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट का, स्टेट का और एक स्पॉन्सर बैंक का। तो आपने मुझे सेंट्रल गवर्नमेंट का बताना है कि आरआरबी में कितना शेयर है। मुझे आप आंसर कमेंट बॉक्स में बताओगे, आपके आंसर का मैं वेट करूंगा। लेकिन वीडियो को उससे पहले लाइक करना है, मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर करेंगे। अभी के अभी आपने अपने एक फ्रेंड को तो यार शेयर कर ही देना है। चैनल को सब्सक्राइब करें, अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, और बेल बटन को प्रेस कर दो ताकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है, ये आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा। इसी तरह से आगे बढ़ते रहें, लेकिन लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लोगे, हमेशा खुश रहोगे स्माइली की तरह और आगे बढ़ते रहेंगे। Thank you guys, take care and bye bye.